ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं है, तो पब्लिक की एक्सेस नहीं है, तो अनएम्प्लॉयमेंट तो इस वक्त इतनी बढ़ गई है कि हमारे इंडिया में अगर आप देखेंगे तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हमारे टाइम्स ऑफ जो इंडिया है वो पेपर कह रहा है या हिंदू कह रहा है कि जम्मू कश्मीर सेकंड वर्स्ट स्टेट है, यूटी है, स्टेट और यूटी में नंबर सेकंड पर, जहां पर अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा राइज हुई है, यानी कि ये साढ़े सात आठ लाख के करीब पहुंच चुकी है। नौजवान फ्रस्ट्रेटेड हैं, कुछ डिप्रेशन में हैं, कुछ स्ट्रेस में हैं, कुछ फॉर्म भी भरना चाहते हैं, उनके पास इंटरनेट फैसिलिटीज़ नहीं है, ऊपर से करप्शन इतनी बढ़ गई है कि मोर देन, आपने एक करप्शन का भी मुझसे पूछा था, तो करप्शन जो है मोर देन इस वक्त, अलबत्ता वही जो जो पहली गवर्नमेंट थी या इसी गवर्नमेंट में जो पुराने प्रोजेक्ट्स हैं जो पेंडिंग है, अभी तो वो भी पूरे नहीं हो रहे हैं, तो कहाँ पर ग्राउंड में डेवलपमेंट हुई है? कौन सा यहाँ पर जम्मू को इन्होंने कहा था कि हम जम्मू शहर को जो है क्लीन सिटीज़ का कहा था कि स्मार्ट सिटी बनाएंगे, मुझे बताएं कहाँ स्मार्ट सिटी है? जो जम्मू आज दस साल पहले था वही जम्मू आज है। आज बताएं कौन सा स्मार्ट सिटी है, इन्होंने कौन सा ऐसा बना दिया, सेटअप बना दिया कि हम बोलें कि वाकया जी इन्होंने कोई तब्दीली लाई है? क्या तब्दीली लाई है? इस तरह सर हमसे इन्होंने झूठ बोला है और हमें गुमराह किया है। अब हमें यही है कि जम्मू कश्मीर की आवाम जो है, हम सबको आंखें खोलने की ज़रूरत है और हमें समझना होगा कि जो इन्होंने हमारी पंचायत सिस्टम का जो इन्होंने सेटअप किया, किस तरह से खिलवाड़ किया। पहले इन्होंने कहा जी जम्मू कश्मीर में जो है पंचायती सिस्टम है नहीं है, लोगों को हम एम्पावर करेंगे। पहले इन्होंने कहा जी हम फर्स्ट टायर जो इलेक्शन सरपंच और पंचीस का हुआ, उसके बाद इन्होंने कहा जी अब हम जो है बीडीसी सेकंड टायर का लाएंगे। तो बीडीसी के जिनको लोगों को चेयरमैन चेयरमैन बनाया, इन्होंने कहा जी हम अब उनको पावर देंगे। तो वो भी वेट करते रहे पिछले एक डेढ़ साल से कि हमारे पास पावर आएंगे, हम ग्रांट्स हमारे पास आएंगी, हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, अपने इलाकाई मसाइल हल करेंगे। वो भी वेट करते रहे। फिर इन्होंने एंगेज कर दिया, उनको भी कुछ नहीं मिला, उनका टाइम तो निकल गया, वो उनके लिए स्पेस भी नहीं कहीं।
उनके लिए तो कहीं जगह भी नहीं बैठने के लिए।
तो जब वो टाइम निकल गया तो इन्होंने कहा जी अब थर्ड टायर आ गया, अब डीडीसी करवाएंगे। और ये जो पैटर्न जो इन्होंने किया, ये फर्स्ट टाइम मैंने, आपने अगर पढ़ेंगे इसमें एक्ट के तहत पढ़ेंगे, ऐसा ये कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली का ये पब्लिक पार्टिसिपेशन का करने का जो मोटिव था, ये लोगों को इन्होंने बेसिकली रियल इश्यूज जो थे, जो जम्मू कश्मीर के लोग आ, फेस कर रहे थे, उससे डाइवर्ट किया। उससे डाइवर्ट किया किसकी तरफ? डायरेक्ट पार्टिसिपेशन पब्लिक की कर दी इस डीडीसी इलेक्शंस में। अब डीडीसी के जो हमारे एक एक डिस्ट्रिक्ट्स में इन्होंने चार लोग रखे, उनको उनको ये लगा कि उनको ये महसूस होना शुरू हो गया कि शायद ये एमएलए की तरह है। हकीकत में उनको इन्होंने एक इंगेज किया, या आप कह सकते हैं एंगेज किया। अब उन्हीं में से अभी तक कोई नोटिफ
आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ अहमद। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं former bar president Surankote Mr.Yasar Khan जी, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। सर, स्वागत है आपका news sehar India में।
जी, thank you.
Yasar sir, किस तरह की तब्दीलियां आप देख रहे हैं जब से जम्मू कश्मीर यूटी में तब्दील हुआ है?
तब्दीली तो कुछ नहीं आ रही है, अलबत्ता ये है कि जो हम चीज़ें देख रहे हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो प्रॉमिस किया था कि हम जो है अनएम्प्लॉयमेंट दूर करेंगे, करप्शन ख़त्म करेंगे, तो करप्शन भी वहाँ पर है, बल्कि उल्टा ये नुकसान हुआ है जो लोगों के जो जैसे फोर जी नेटवर्क था उसको इंटरनेट को बंद कर दिया गया। बेरोज़गारी जो है इंडिया में इस वक्त हमारा जो नंबर जो है इंडिया जम्मू कश्मीर जो है वर्स्ट विक्टिम है बेरोज़गारी में, अनएम्प्लॉयमेंट में, ये दूसरे नंबर पे इंडिया में आ रही है। तो करप्शन मोर देन टेन टाइम्स बढ़ गई है। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो प्रॉमिस वगैरह किए थे उसका बरक्स नज़र आ रहा है, ऐसा तो हमें कुछ नज़र नहीं आ रहा है।
यासर भाई, आपने फोर जी की बात की, क्या कारण लगते हैं आपको कि फोर जी अगर उधमपुर में चल सकता है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में चल सकता है, तो जम्मू में क्यों नहीं चल सकते?
एक है, कहते हैं ना कि डेमोक्रेसी इज़ इन डार्कनेस, आपने डेंग साहब सुना होगा। तो हमारी जो इस वक्त जो डेमोक्रेसी है वाकई डार्कनेस में है। तो ये जानबूझकर इंटेंशनली एक लोगों को परेशान करने की बात है। आज के टाइम में जब एक तरफ से डिजिटल वर्ल्ड है और डिजिटल इंडिया की बात की जाती है, तो एक तरफ से स्पेस में हमारे इंडिया का जो हमारी कंट्री है जो क्लेम कर रही है कि हम स्पेस में जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ से जम्मू कश्मीर को लोगों को अंधेरे में रखा गया है। माना कि सिक्योरिटी के लिए हम भी कभी हम भी कहते हैं नेशनल सिक्योरिटी फर्स्ट है, बट इंटेंशनली जम्मू कश्मीर के लोगों को, ख़ासकर जो नौजवान हैं जिनका जो अपना जो फॉर्म्स भरते हैं, ऑनलाइन भरते हैं या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी देते हैं, और हमारे यहाँ के जो बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट है उनका काम सारा इंटरनेट पे चलता है, या दूसरे अदारे जो इंस्टीट्यूशन है उनका काम भी आजकल इंटरनेट के बिना नहीं होता है। लेकिन ये जानबूझकर इसको आप कहते हैं मेंटली टार्चर किया जा रहा है और ये इंटेंशनली देना नहीं चाहते हैं, ये लोगों का लोगों को तंग कर रहे हैं। अदरवाइज़ तो आप देखें पाँच अगस्त से पहले क्या था यहाँ पर, पाँच अगस्त से पहले तो कुछ भी नहीं था। उसके बाद इन्होंने कहा जी हम आपको थोड़े अरसे के बाद फोर जी देंगे। आज मोर देन डेढ़ साल होने को आया है, अभी तक बच्चे जो है मुतालबा कर रहे हैं कि हमें फोर जी इंटरनेट दिया जाए। पहले गवर्नर साहब आए, उन्होंने कहा कुछ टाइम के बाद दे देंगे, उन पर भी लोगों को अतमाद उठ गया। उसके बाद दूसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब आए, उन्होंने कहा भी हम दे देंगे, उन्होंने भी नहीं दिया। अब तीसरे गवर्नर साहब कह रहे हैं जी कुछ अरसे के बाद दे देंगे। तो हमें ऐसा लग रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट छः छः महीने या साल के लिए जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब जो भेज रहे हैं तो उनको पर्टिकुलर एक टास्क देती है, एक असाइनमेंट देती है, वो फुलफिल करते हुए यहाँ से चले जाते हैं। लेकिन यहाँ के जो परेशानी जो है, जो नौजवान जो हैं वो बुरी तरह सफ़र हो रहे हैं, खासकर जो स्टूडेंट्स हैं और जो बच्चे पढ़ने वाले हैं, जो तैयारी कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, उनको बड़ी परेशानी आ रही है। तो ये इंटेंशनली जो है, डेलिबरेटली जो है तंग किया जा रहा है।
यासर साहब, बड़े सारे लोगों का ये भी मानना है कि एक बहुत बड़े स्तर पे जो है एक स्कैम हो रहा है, जिस तरह से वाईफाई और ब्रॉडबैंड जो है घर घर में लगाना जो है एक मजबूरी बन गई है लोगों की, क्योंकि उसके बिना जो है काम भी नहीं होते हैं। तो क्या ये एक सही मानना है उनका?
बड़ी बात नहीं है स्कैम तो अगर आप जम्मू कश्मीर में देखेंगे, आज भी खोलेंगे तो आज भी कितने, मुझे लगता है कि पिछले एक साल से तो ज़्यादा स्कैम हुए होंगे। तो ये भी कहा जा रहा है कहीं डेलिबरेटली कि ये ऐसा तो नहीं है कि वाईफाई को चलाने के लिए जियो जो है उसको जब घर घर पहुंचेगा तो एक जब उसकी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी, कंज्यूमर बढ़ जाएगा, तो शायद उसके बाद ये भी एक है कि ये बहुत बड़ा स्कैम भी हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ये।
जी, तो यासर भाई, क्या दिक्कतें आ रही हैं अगर जम्मू कश्मीर सरकार को? अगर पहले पॉलिटिकल सिस्टम हुआ करता था तो यहाँ पे एक रुकावटें थी कि हाँ भाई पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो नहीं मतलब आगे बढ़ने दे रही हैं या यूथ को जो है एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पा रही, लेकिन अब तो उससे भी ज़्यादा सिचुएशन जो है वो ख़राब हो चुकी है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, नौकरियां मिल नहीं पा रही हैं, तो कहाँ पे दिक्कत आ रही है सरकार को?
सरकार को बेसिकली दिक्कत तो सरकार को नहीं आ रही है, यहाँ की जम्मू कश्मीर के जो आवाम है उनको दिक्कत आ रही है, क्योंकि जब डेमोक्रेसी कमज़ोर होती है डेंग भाई, डेमोक्रेसी जब कमज़ोर होती है, हमारे जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी का नामो निशान नहीं है। यहाँ पर आप कह सकते हो एक डिक्टेटरशिप, इनडायरेक्टली डिक्टेटरशिप कह सकते हो। तो यहाँ पर ब्यूरोक्रेट जम्मू कश्मीर को इसको चला रहे हैं। तो यहाँ पर जब डेमोक्रेसी कमज़ोर होगी, क्योंकि पहले अकाउंटेबिलिटी थी, जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव होते थे उनकी एक अकाउंटेबिलिटी होती थी, पब्लिक की एक्सेस होती थी, पब्लिक उनको भी डर होता था कि क्या हमें पब्लिक के पास जाना है, हम कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, कुछ तो करते थे ना। अब एटलीस्ट ये हो गया है कि जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो बाबूज हैं, एक तो ये क्या है कि जितना जितना भी ये कर सकते हैं, एक तो मैं आपको बताऊं ब्यूरोक्रेसी बहुत हैवी है जम्मू कश्मीर में, और ये लोगों की पब्लिक एक्सेस नहीं है इन तक, और ये मानते भी नहीं है किसी को, और ये नेचुरली करप्शन भी बढ़ गई है, पहले से more than ten times corruption बढ़ गई है, अकाउंटेबिलिटी कहीं है नहीं है, ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं है, गवर्नेंस ग्राउंड लेवल पे जन नज़र नहीं आ रही है। सिर्फ ये है कि ए के लिए ये अपनी परफॉर्मेंस रिपोर्ट अच्छी बनाते हैं, डॉक्यूमेंट्री, और वही हमें दिखा दिया जाता है पेपर में, हेडलाइंस में दिखा दिया जाता है कि गवर्नमेंट ने फलाने फलाने इंस्टीट्यूशंस में इस इस पैरामीटर्स में इतना एक्सेल किया है, जो सरासर झूठ है। गवर्नमेंट्स की जितनी सेंट्रल गवर्नमेंट्स की ग्रांट्स आती हैं, अगर कोई सर्वे करे अनबाइस्ड होकर, वो देखेगा वो पैसा कहाँ गया है, वो पैसा होगा ही नहीं, ग्राउंड में लगा ही नहीं होगा। अगर पीछे से किसी भी फॉर एग्जांपल दस लाख रुपया आता है, उस दस लाख में से ग्राउंड में आपको पचास हज़ार रुपया नज़र नहीं आएगा। तो ये सारा ब्यूरोक्रेसी जो है इस वक्त पूरी तरह जो है लोगों पर हैवी है। इस वक्त गवर्नमेंट जो है वो डेमोक्रेसी, हम जम्मू कश्मीर में डेमोक्रेसी एटलीस्ट नहीं कह सकते, जिसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट भी राइज हुई है। आप देखें एक साल में इन्होंने कहा था कि हम यहाँ पर जो है अनएम्प्लॉयमेंट जो है राइज होगी, उसके बाद इन्होंने ये क्लेम किया था कि यहाँ पर प्राइवेट सेक्टर आएगा। आप मुझे बताएं कौन सा प्राइवेट सेक्टर आया, कौन सी यहाँ पर इंडस्ट्रीज खुली हैं? चलो माना कि उसके लिए टाइम लगता है, लेकिन अभी स्टार्ट किसने किया है? कौन सी प्राइवेट सेक्टर कश्मीर वैली के अंदर आई है या जम्मू के अंदर आई है? तो ये सरासर इन्होंने गुमराह किया लोगों को, झूठ बोला। बल्कि जो जम्मू कश्मीर के पास अपने जो जॉब्स थी, बल्कि वो भी इस वक्त एक तरह से एक, एक तरह से ओपन करने के एक रास्ता बनाया हुआ है। तो अब जम्मू कश्मीर के जो अपने रिसोर्सेज हैं वो भी एक्सप्लाइट होना शुरू हो गए हैं, तो जम्मू कश्मीर को कहाँ से फ़ायदा हुआ? फ़ायदा जो है वो जम्मू कश्मीर को नहीं हुआ। अलबत्ता इसमें अगर सबसे बड़ा जो बेनिफिशरी जो रहा, बेनिफिशरी जो है ब्यूरोक्रेसी रही है, क्योंकि उनकी अकाउंटेबिलिटी है नहीं है, उनकी ट्रांसपेरेंसी है ही नहीं है, तो पब्लिक की एक्सेस नहीं है, तो अनएम्प्लॉयमेंट तो इस वक्त इतनी बढ़ गई है कि हमारे इंडिया में अगर आप देखेंगे तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हमारे टाइम्स ऑफ जो इंडिया है वो पेपर कह रहा है या हिंदू कह रहा है कि जम्मू कश्मीर सेकंड वर्स्ट स्टेट है, यूटी है स्टेट और यूटी में नंबर सेकंड पर, जहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा राइज हुई है, यानी कि ये साढ़े सात आठ लाख के करीब पहुँच चुकी है। नौजवान फ्रस्ट्रेटेड हैं, कुछ डिप्रेशन में हैं, कुछ स्ट्रेस में हैं, कुछ फॉर्म भी भरना चाहते हैं, उनके पास इंटरनेट फैसिलिटीज़ नहीं है, ऊपर से करप्शन इतनी बढ़ गई है कि मोर देन, आपने एक करप्शन का भी मुझसे पूछा था, तो करप्शन जो है मोर देन इस वक्त मोर देन टेन टाइम्स बढ़ गई है।
बिल्कुल बिल्कुल
और पूछने वाला कौन है आप मुझे बताएं, जिन पर चार्जेस लग रहे हैं, आप जो बड़ी फिशेज है ना, आप छोटे मोटे तो आप दिखाते हो कि गवर्नमेंट बड़ी काम कर रही है, लेकिन जो बड़े फिशेज हैं, जो जहाँ से जड़ है जो करप्शन की, उस जड़ को ख़त्म नहीं किया जा रहा है।
कर रही है।
जड़ तो वैसे की वैसी ही है। छोटे मोटे मुलाजमों को कभी दिखा देना कि इसने करप्शन किया, हमने इसको पकड़ लिया कि हाँ जी गवर्नमेंट जो है जे एंड के में काम कर रही है। अलबत्ता यहाँ पर जब तक हमारी जो स्टेटहुड जो है वो वापस नहीं दी जाएगी, जम्मू कश्मीर के जो राइट्स थे, खासकर जो हमारे यहाँ के लैंड्स के राइट्स थे और उसके बाद हमारे जो जॉब्स के जो सिक्योरिटी थी वो नहीं दी जाएगी और स्टेटहुड दी जाएगी, और उसके बाद यहाँ की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है इलेक्शन करवाया जाए यहाँ के, उसके बाद यहाँ के ये जो हमारे मसाइल्स हैं ये हल हो सकते हैं। लेकिन इस वक्त जो आप कहोगे जो सूरत हाल है, सूरत हाल हमारे जम्मू कश्मीर के हक में बिल्कुल बेहतर नहीं है।
यासर साहब, जिस तरह से तीन सौ सत्तर और पैंतीस से टूटने के बाद चोरियों की वारदातें काफ़ी हद तक जो है बढ़ चुकी हैं और बच्चों की किडनैपिंग अभी कुछ दिन पहले ही आप देखेंगे बड़ी ब्राह्मणा से जो है सांबा डिस्ट्रिक्ट से जो है दो बच्चे कटरा से बरामद किए गए, तो क्या इसको मानते हैं कि ये तीन सौ सत्तर और पैंतीस से टूटने का एक नतीजा सामने आ रहा है?
नेचुरली एक आप कह सकते हैं कि साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट तो हुआ है। क्राइम जो था जम्मू कश्मीर में, आप इवन जम्मू शहर देख लें, जम्मू शहर में कोई भी वुमेन जो है रात को भी चलती थी दस बजे ग्यारह बजे, तो मुझे लगता है वो सेफ़ एंड सिक्योर फील करती थी, क्योंकि जम्मू शहर में कोई इस तरह की वारदात आज तक हुई नहीं, बच्चे भी रात को निकलते थे। लेकिन पिछले एक साल से आपने बड़ी ब्राह्मणा की बात की, एक सतवारी में इंसिडेंट हुआ, लेकिन जो अब इसका इसका मतलब ये हुआ कि जो बाहर की दूसरी हमारी रियासतें हैं वहाँ से जो लोग आ रहे हैं वो जो क्राइम है उनको असिस्ट तो लोकल कर रहे होंगे, क्योंकि उनको रास्ता वगैरह बताना कुछ तो होंगे यहाँ के एलिमेंट्स, लेकिन वो क्राइम बड़ा आसानी से कर रहे हैं और क्राइम जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और ये अच्छी निशानी नहीं है जम्मू कश्मीर, बल्कि जम्मू की बात कर रहे हैं, आने वाले टाइम कश्मीर हो या दूसरे डिस्ट्रिक्ट खिता पीर पंजाल हो, चनाब हो, ये क्राइम घटेगा नहीं बल्कि ये क्राइम बहुत बढ़ेगा।
यस सर, डेवलपमेंट को कहाँ पे आप पा रहे हैं अभी? जिस तरह से बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, जिस तरह आपने टीवी चैनल्स की बात की, अखबारों की बात की, डेवलपमेंट को कहाँ पा रहे हैं कि हम अब जब टीवी खोल के देखेंगे, अपने चैनल्स खोल के देखेंगे, वहाँ पे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है। वहीं अगर हम ग्राउंड पे चलने की बात करते हैं, किसी रोड पे जाते हैं तो काफ़ी बदतर हालत नज़र आती है। तो डेवलपमेंट कहाँ किस स्तर पर देख रहे हैं आप?
हाँ नहीं, इनके तो बड़े अच्छे क्लेम्स है कि हमने बड़ी डेवलपमेंट की है। डेवलपमेंट तो जो बीजेपी के प्रधान हैं वो भी कहते हैं बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। छः टोल प्लाजा तो सात खोल दिए हैं और चार पांच टोल प्लाजा और खोलने का है, तैयारी हो रही है।
तैयारियाँ हैं।
हाँ, वो डेवलपमेंट अगर ये कह रहे हैं तो लोगों को, जो लोग ऑलरेडी मजबूर हैं, अपनी उनकी आमदनी के ज़रिए नहीं है, तो उनकी और आमदनी के ज़रिए जो है उनसे जो है उनको पैसा जो है और खींचने की कोशिश करना, तो ये डेवलपमेंट अगर ये कहते हैं बीजेपी, ये हमें डेवलपमेंट एक्सेप्टेबल नहीं है। कोई डेवलपमेंट जम्मू कश्मीर में कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है। जम्मू कश्मीर में जो ऑलरेडी प्रोजेक्ट पेंडिंग्स थे उन्हीं पे काम हो रहा है। नया प्रोजेक्ट कोई ऐसा नहीं आया कि जिस पर कोई ऐसा काम हो या जम्मू कश्मीर की आवाम को फ़ायदा हो या जम्मू कश्मीर की नौजवानों को फ़ायदा हो, ऐसा कोई डेवलपमेंट नहीं हुई है। अलबत्ता वही जो जो पहली गवर्नमेंट थी या इसी गवर्नमेंट में जो पुराने प्रोजेक्ट्स हैं जो पेंडिंग है, अभी तो वो भी पूरे नहीं हो रहे हैं। तो कहाँ पर ग्राउंड में डेवलपमेंट हुई है? कौन सा यहाँ पर जम्मू को इन्होंने कहा था कि हम जम्मू शहर को जो है क्लीन सिटीज़ का कहा था कि स्मार्ट सिटी बनाएंगे, मुझे बताएं कहाँ स्मार्ट सिटी है? जो जम्मू आज 10 साल पहले था वही जम्मू आज है। आज बताएं कौन सा स्मार्ट सिटी है, इन्होंने कौन सा ऐसा बना दिया, सेटअप बना दिया कि हम बोलें कि वाकई जी इन्होंने कोई तब्दीली लाई है? क्या तब्दीली लाई है? इस तरह सर हमसे इन्होंने झूठ बोला है और हमें गुमराह किया है। अब हमें यही है कि जम्मू कश्मीर की आवाम जो है, हम सबको आंखें खोलने की ज़रूरत है और हमें समझना होगा कि ये जो पॉलिटिकल स्टंट्स होते हैं। और मैं आपको एक और चीज़ कहूँगा डेंग साहब कि इस ये जो इस गवर्नमेंट ने जो सबसे बड़ा जो लोगों का नुकसान किया, लोगों के भाईचारे को ख़त्म किया है, और लोगों को समझना होगा कि ये वही पॉलिटिकल पार्टी है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि अगर नेशनल सिक्योरिटी की बात करोगे तो एक रिपब्लिक टीवी के जो एंकर हैं, तो आप उनकी व्हाट्सएप चैट देख लें, तो ये जो अपने आप को टीवी में बैठ के पैट्रियाटिक या नेशनलिस्ट कहते हैं, ये फेक है, पैट्रियाटिक हैं, ये फेक नेशनलिस्ट हैं, ये लोग देश के लिए ख़तरा हैं। बल्कि ये लोगों को गुमराह करते हैं और यही लोगों को टीवी चैनल पर बैठ के लोगों की आपस में जो है डिसहारमोनी क्रिएट करते हैं, क्योंकि जब इनका अपना मफाद आता है ये लोगों को मज़हब के नाम पर लड़ाते हैं, किसी जगह ज़बान के बिना पर लड़ाते हैं और किसी जगह इलाकाई बिना पर लड़ाते हैं। तो ये इनका पॉलिटिकल पावर में रहने के लिए होता है। ये पॉलिटिकल्स, ये जो लोग इस वक्त मौजूदा सरकार में, ये किसी के नहीं है, ये अपनी पावर के लिए किसी हद तक, किसी एक्सटेंट तक जा सकते हैं।
जी, तो ये सब सिचुएशन जो अभी बनी हुई है, इसमें बदलाव कैसे आए, कैसे ये सब सारी चीज़ें जो हैं वो ठीक हो पाएंगी?
इसमें तो सबसे बड़ी बात है कि जो हमारी कंट्री के जो इंस्टीट्यूशंस ये डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, क्योंकि इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट तो गवर्नमेंट आती है, एक गवर्नमेंट आएगी, कल दूसरी आएगी, गवर्नमेंट आती जाती रहती है, लेकिन कंट्री के फ़ायदे और कंट्री के हित में यही है कि इंस्टीट्यूशन को कमज़ोर ना किया जाए। जैसे इंस्टीट्यूशन आप देख लो, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है, इन्फो उसको इंडिपेंडेंट रखा जाए, इम्पार्शियल रखा जाए, सीबीआई है उसको इम्पार्शियल रखा जाए और जुडिशरी को इंटरफेरेंस जुडिशरी में ना किया जाए। तो जितने इंस्टीट्यूशन जो हैं जब स्ट्रांग होंगे तो उससे क्या होता है, जब इंस्टीट्यूशन स्ट्रांग होंगे, गवर्नमेंट कोई भी आए जाए उससे देश को फ़र्क नहीं पड़ता, देश जो है हमेशा जो है उसकी सिक्योरिटी को फ़र्क नहीं पड़ता, देश की डेवलपमेंट नहीं रुकती। अलबत्ता हमारे जम्मू कश्मीर के लिए मैं ये बात करूँगा कि जम्मू कश्मीर में हम ये कहेंगे कि हमारे लिए यहाँ पर ये स्टेटहुड वापस करें। स्टेटहुड वापस होने से हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं वो जो है ठीक हो जाएंगे और हमारे जो स्पेशल स्टेटस जो इन्होंने जो लिए हैं, तो वो स्पेशल स्टेटस जो था हमारा इंडियन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आइन में था, तो हम कोई बाहर से नहीं मांग रहे, हम अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ही within the constitution of India जो हमारे राइट्स हैं हम वही मांग रहे हैं, तो हमें वो रिस्टोर किया जाए।
यासर साहब, एक चीज़ मैं लास्ट पे आपसे एक चीज़ और जानना चाहूँगा, जिस तरह से डीडीसी इलेक्शंस की जब शुरुआत हुई थी तो बड़े बड़े दावे किए गए थे कि उनको हम इस तरह की पावर्स देंगे, इस तरह से उनको डेवलप करेंगे कि एक एमएलए जो है उनके आगे फीका साबित होगा। लेकिन अब जब सेंटर और मरकज़ी जो यहाँ के हमारे बीजेपी के नेता हैं, अब अपोजिशन वाले ही मतलब ज़्यादा जीत के सामने आ गए कि 75 सीटें निकली, तो क्या लगता है आपको कि पावर्स अगर जाएंगी तो अपोजिशन के पास जाएंगी, तो लगता है आपको कि उनको पावर मिलेंगी?
डेंग साहब, पहले देखें कि जो इन्होंने हमारी पंचायत सिस्टम का जो इन्होंने सेटअप किया, किस तरह से खिलवाड़ किया। पहले इन्होंने कहा जी जम्मू कश्मीर में जो है पंचायती सिस्टम है नहीं है, लोगों को हम एम्पावर करेंगे। पहले इन्होंने कहा जी हम फर्स्ट टायर जो इलेक्शन सरपंच और पंचीस का हुआ। उसके बाद इन्होंने कहा जी अब हम जो है बीडीसी सेकंड टायर का लाएंगे। तो बीडीसी के जिनको लोगों को चेयरमैन चेयरमैन बनाया, इन्होंने कहा जी हम अब उनको पावर देंगे। तो वो भी वेट करते रहे पिछले एक डेढ़ साल से कि हमारे पास पावर आएंगे, हम ग्रांट्स हमारे पास आएंगी, हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, अपने इलाकाई मसाइल हल करेंगे। वो भी वेट करते रहे। फिर इन्होंने एंगेज कर दिया, उनको भी कुछ नहीं मिला, उनका टाइम तो निकल गया। वो उनके लिए स्पेस भी नहीं कहीं।
उनके लिए तो कहीं जगह भी नहीं बैठने के लिए।
तो जब वो टाइम निकल गया तो इन्होंने कहा जी अब थर्ड टायर आ गया, अब डीडीसी करवाएंगे। और ये जो पैटर्न जो इन्होंने किया, ये फर्स्ट टाइम मैंने, आपने अगर पढ़ेंगे इसमें एक्ट के तहत पढ़ेंगे, ऐसा ये कॉन्स्टिट्यूएंट जो असेंबली का ये पब्लिक पार्टिसिपेशन का करने का जो मोटिव था, ये लोगों को इन्होंने बेसिकली रियल इश्यूज जो थे, जो जम्मू कश्मीर के लोग फेस कर रहे थे, उससे डाइवर्ट किया। उससे डाइवर्ट किया किसकी तरफ? डायरेक्ट पार्टिसिपेशन पब्लिक की कर दी इस डीडीसी इलेक्शंस में। अब डीडीसी के जो हमारे एक एक डिस्ट्रिक्ट्स में इन्होंने चार लोग रखे, उनको उनको ये लगा कि उनको ये महसूस होना शुरू हो गया कि शायद ये एमएलए की तरह है। हकीकत में उनको इन्होंने एक एंगेज किया, या आप कह सकते हैं एंगेज किया। अब उन्हीं में से अभी तक कोई नोटिफिकेशन आई नहीं है कि अब जब नोटिफिकेशन आएगी कितनी सीट रिजर्व करेंगे, कितनी ओपन करेंगे, उन्हीं में से एक चेयरमैन बनेगा। उनका सिर्फ दायरा अभी इतना ही रखा है, अभी वो भी ग्रांट्स नहीं है कि ये बिजली के पोल्स वगैरह छोटे मोटे हो गए, पा, पा, पानी की पाइप्स होगी या सड़कें वगैरह होगी या हॉस्पिटल डिस्पेंसरी वगैरह को देखना है, लेकिन अभी उसमें भी इन्होंने क्लियर नहीं किया है। अब उसके चेयरमैन के बाद इनका चौथा एक और सेटअप है, ये बनाना चाहते हैं डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट बोर्ड में, जिसमें ये साबका एमएलए वगैरह भी बैठेंगे, उसमें वो चौथा हो गया, उसका जो चेयरमैन है वो बनेगा एमपी।
अच्छा।
यानी कि आप मुझे बताएं ना इनडायरेक्टली पावरफुल कौन हुआ? इसके ऊपर बैठेगा डिस्ट्रिक्ट बोर्ड डेवलपमेंट का जो भी होगा वो एमपी होगा, जिस एरिया से वो होगा एमपी एक होगा। जैसे जम्मू हमारा डिवीज़न है, एक ही एमपी है, तो जम्मू डिवीज़न के एमपी के जितनी डिस्ट्रिक्ट्स आएंगे उसके जो डीडीसी होगा, डिप्टी कमिश्नर होगा, वो उसका सेक्रेटरी होगा। तो वो जब साल में एक दो मीटिंग्स होंगी वहाँ पर जाएगा, तो जो ये मेंबर्स होंगे उसका चेयरमैन उनको फीडबैक देगा जी हमें इतनी ग्रांट ज़रूरत है, तो इसका मतलब कि उनके डायरेक्ट उनके भी एक्सेस नहीं है कि वो किसी अपने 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 बलबूते पर किसी जगह आवाम को कोई मसाइल हो उसको हल कर पाए। वो भी दारोमदार किस पर कर दिया, इसके बाद जो ये करने वाले हैं अभी क्लियर नहीं है। तो ये एक तरह से लोगों को आपस में आप देखेंगे एक एक इनका ये भी विज़न था कि जम्मू कश्मीर में एक नई लीडरशिप क्रिएट की जाए। लीडरशिप क्रिएट करने का इनको बेनिफिट जो था, जो गवर्नमेंट जो होती है, जो रूलिंग क्लास होती है, ये चाहती है कि जितने लीडर्स प्रोड्यूस होंगे, जितनी वाइसिस होंगी, उन वाइसिस में आपस में कंसेंसस नहीं होगा, आपस में उनकी तालमेल नहीं होगा। सपोज करो कोई भी एक आदमी कोई कुछ कहता है तो उसके रिबटल्स में उसके खिलाफ दस आदमी खड़े हो जाएंगे। तो ये वाइसिस को जो है एक तरह से उनमें डिफरेंसेस पैदा करने के लिए किया ताकि गवर्नमेंट कल ये कह सके सेंटर से कि भाई आप आपस में पहले अतफाक कर लो फिर हमारे पास आओ। तो ये कैसे पॉसिबल है कि उनमें आपस में अतफाक होगा इतने लीडर्स में? तो ये कुछ नहीं है, ये पब्लिक्स को एक तरह से डाइवर्ट कर, कर दिया गया है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट सेंसियर होती, जो उन्होंने प्रॉमिस किए थे पाँच अगस्त को वो पूरे करती। उसमें से एक प्रॉमिस भी मुझे बताओ जो उन्होंने पूरा किया हो। सबसे बड़ा हमारा मसला था अनएम्प्लॉयमेंट का। आप बताएं उन्होंने कितनी अनएम्प्लॉयमेंट दिया पिछले एक साल में, कितनी अनएम्प्लॉयमेंट दी है? या उसके बाद यहाँ के नौजवान पिछले एक साल से यूनिवर्सिटी कॉलेज के बच्चे जो है मुतालबा कर रहे हैं फोर जी इंटरनेट का, क्या उन्होंने दिया? क्या उन्होंने यहाँ के नौजवानों की एस्पिरेशंस के मुताबिक जो था उनकी उनके दिल जीते? नहीं जीते। ये सिर्फ हमें परेशान और तंग करने के लिए कर रहे हैं। कर क्यों रहे हैं ये हमारी समझ से बाहर है। अलबत्ता ये जो आपने डीडीसी का सवाल किया है तो अभी इसमें भी पिक्चर पूरी क्लियर नहीं है, उनको खुद मालूम नहीं है कि हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे।
क्या नहीं करेंगे, बिल्कुल। तो आवाम के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, आवाम के लिए ये है कि अपने सोच और समझ कर जो भी फैसला करें, सोच और समझ कर करें। किसी भी चीज़ को आप एकदम रिएक्ट मत करें। आप किसी की उस चीज़ की तह तक जाएं। आप कोई भी न्यूज़ पढ़ते हैं, किसी का कुछ भी देखते हैं, उसके पीछे देखें, उसके पीछे क्या है, रीज़न क्या है, उसका मोटिव क्या है। और जो भी आपको आपस में, ख़ास पर जम्मू कश्मीर की जो आवाम है, आपस में एक हारमोनी बना के रखनी है, आपस में जम्मू कश्मीर की आपस में एक दूसरे को एक दूसरे की हेल्प करनी है, तो आपस में यूनिटी पैदा करनी है। जब तक आपकी यूनिटी पैदा नहीं होगी तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला।
जी चलें, शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए। ये थे हमारे साथ एडवोकेट यासर खान साहब, जिन्होंने काफ़ी सारे मुद्दों पर हमारे साथ चर्चा की और अपने व्यूज़ साझा किए। मैं और फाजम डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।